कहते हैं कुछ कर गुजरने का जुनून हो तो कोई भी मुश्किल आपका रास्ता नहीं रोक सकती। ऐसा ही जुनून लोगों से हटकर करने की चाह से शुरुआत हुई हेलियो सिनर्जी ग्रुप की। भारत की अग्रणी सोलर निर्माता और सॉफ्टवेयर बेस्ड सॉल्यूशन कंपनी के फाउंडर और सीएक्सओ कृतिक गौड़ ने मात्र 31 साल की उम्र में अपनी न सिर्फ भारत में बल्कि विदेशों में भी एक अलग पहचान बनाई। सोलर पावर को घर घर पहुंचाने के इस लक्ष्य को उन्होंने अपना बिजनेस मॉड्यूल बनाया है। गत दिवस कृतिक भोपाल में थे। इस दौरान खबर 100 से खास बातचीत में उन्होंने अपने एक्सपीरियंस को शेयर किया और अपना सफर साझा किया।
हमारे साथ मौजूद है हेलियो सिनर्जी के फाउंडर और सी एक्सओ। आई सीधे इनसे बात करते हैं। सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, आप काफ़ी यंग हैं, तो किस तरह आपका मन में ये आइडिया आया कि सोलर पावर पर काम करते हैं?
सी हम लोग जब हमने आइडिएट किया तो सब लोग उस टाइम पे कोल का स्कैरसिटी इंडिया में स्टार्ट हुआ था और उस मोमेंट के ऊपर we got a click in our head कि अब ये वक्त है इस सोलर को मार्केट के अंदर इन्फ्यूज़ करने का। अब हमारे जैसे हम पार्टनर्स की बात करें तो I I T B H U से आते हैं, आई I T Bombay से आते हैं, आई I T Delhi से आते हैं, है ना, और मैं खुद आई I am Kozhikode से हूँ। तो इस प्रकार हमारी काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है और जो हम मटीरियल और जो भी सेटअप हम लगाते हैं वो उच्चतम गुणवत्ता वाला रहता है। तो आप ये देखेंगे कि जो हमारे जनरेशन है वो बाकी लोगों के जनरेशन से काफ़ी ज़्यादा है, एक तरीके से 20% ज़्यादा है दूसरों के जनरेशन से तकरीबन। तो अगर आप ये देखें कि अगर किसी के 16 लाख यूनिट पर मेगावाट जनरेट होता है तो हम लोगों का सेटअप जो है वो 19 लाख से 20 लाख यूनिट पर मेगावाट जनरेट करता है, क्योंकि हम जो टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं वो सबसे ज़्यादा नवीनतम टेक्नोलॉजी है और उसके साथ में जो है उच्चतम रिज़ल्ट निकल के आते हैं बेसिकली।
कृतिक, पहले आप एंटरटेनमेंट फील्ड में थे, आरजे थे, तो फिर एकदम से फील्ड चेंज करना कितना चैलेंजिंग था और कितना टफ रहा आपके लिए?
देखिए, मैं अभी भी मतलब मेरी एक मीडिया और एडवर्टाइजिंग कंपनी है और ऑलरेडी साथ के अंदर इस वाली कंपनी में भी मैं देखूं तो मेरा काम सी एक्स ओ है। सी एक्स ओ बेसिकली कंपनी के जो इंटरनल एम्प्लॉयज़ एंगेजमेंट होता है वो ध्यान रखते हैं, कॉर्पोरेट कम्युनिकेशंस का ध्यान रखते हैं, पीआर मीडिया का ध्यान रखते हैं। तो मैं कुछ अपने जॉब से कुछ ज़्यादा डिफरेंट कर नहीं रहा हूँ, मैं वही जो मैंने पढ़ाई की है मैं वही चीज़ कर रहा हूँ। बट it's just कि सोलर इंडस्ट्री थोड़ी नई थी, बट अब मुझे जैसे मेरे पार्टनर्स हैं वो सारे के सारे साइंसदान हैं एक तरीके से, तो uh, वो काफ़ी अच्छा सपोर्ट है और uh, उनके द्वारा जो मेरे को ज्ञान प्राप्त हुआ सोलर से रिलेटेड, उससे मैं काफ़ी ज़्यादा प्रफुल्लित हूँ। और सोलर इंडस्ट्री के अंदर जो मतलब अभी धमाल मच रहा है वो वो मज़ा अभी मीडिया ब्रांडिंग और एंटरटेनमेंट में, एडवर्टाइजिंग में अभी उतना है नहीं, क्योंकि कोविड के बाद से जो है कि ऊँट किस करवट लेटा है वो हम सब देख रहे हैं एक तरीके से।
अच्छा, सोलर एनर्जी को लेकर सरकार भी काफ़ी सारे प्रोजेक्ट चला रही है, लोगों को जागरूक करने की कोशिश कर रही है, तो क्या लगता है कितने जागरूक हो पाए अभी तक लोग?
देखिए, लोग बाग जागरूक हो चुके हैं और हो रहे हैं, अ, लेकिन इसके साथ साथ ये देखना ज़्यादा ज़रूरी है कि अ, कितना बेनिफिट जो है लोगों तक पहुंच पाता है। मोदी जी का सपना है 480 गीगावाट का, हम भी कोशिश कर रहे हैं कि तकरीबन 20 गीगावाट मोदी जी के सपनों में अपनी तरफ से योगदान कर पाएँ। तो अ, देखते हैं क्या होता है, लेकिन हाँ जो, जो है लोग जागरूक हो चुके हैं और हो रहे हैं। और सोलर के बारे में जितनी अवेयरनेस मतलब पहले नहीं थी, अभी उतनी ज़्यादा अवेयरनेस है। तो सबसे ज़्यादा बड़ी बात यह है कि अमूमन आम किसान को भी आज की तारीख के अंदर अच्छे से पता है कि सोलर किस तरीके से मतलब काम करता है, क्या सेटअप रहता है और क्या मतलब मूल्य रहते हैं, कितना बिजली उत्पादन हो जाता है, ये सब जो है।
अगर बात करें हेलियो सिनर्जी की, तो अभी किस किस स्टेट में हेलियो सिनर्जी वर्क कर रही है?
देखिए, हमने उत्तराखंड के अंदर अभी सेटअप लगाया है, वो मेगावाट स्केल पे ही है, साथ में राजस्थान में लगाया है वो मेगावाट स्केल पे है, छत्तीसगढ़ में लगाया है मेगावाट स्केल पे, अभी मध्य प्रदेश के अंदर लगा रहे हैं मेगावाट स्केल पे। हम लोग ऑपरेट करते हैं मुंबई से राजस्थान में, हम लोगों का होम टाउन अजमेर है तो वो हमने हेड ऑफिस अजमेर ही रखा, वहाँ से ऑपरेट कर रहे हैं, और देहरादून से ऑपरेट कर रहे हैं, अभी Indore हम लोग अपना ऑफिस इस्टेब्लिश कर रहे हैं और छत्तीसगढ़ भी ऑफिस इस्टेब्लिश कर रहे हैं हम लोग हमारा। तो यही है।
अच्छा, गवर्नमेंट की बात करें तो गवर्नमेंट कितना सहयोग कर रही है आप लोग, और गवर्नमेंट से और क्या चाहते हैं आप लोग जिससे कि सोलर एनर्जी को बढ़ावा मिल सके?
देखिए, हम गवर्नमेंट से ये चाहते हैं कि या तो लोगों का जो ई ओ आई है वो बढ़ाएं, या फिर जो उन्होंने टैक्सेस लगा रखे हैं इम्पोर्ट पे, क्योंकि इंडिया में अभी क्या है, उत्पादन क्षमता उतनी नहीं है जितना उसका आ, मतलब ज़रूरत है। तो उस हिसाब से मैं यही कहना चाहूँगा कि या तो इंपोर्ट ड्यूटी थोड़ी सी कम करे सरकार, क्योंकि प्राइसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा सिस्टम की हाइक हो रखी है, तो लोगों को बेनिफिट मिले वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो सरकार इस तरीके का कुछ आ, समीकरण बिठाए जिससे कि मतलब या तो लोगों को प्राइसेस ज़्यादा दे आ, बिजली ख़रीद की जो लोगों से उत्पादन करवा रही हैं, या फिर जो है प्रोडक्ट की कॉस्ट थोड़ा सा रिड्यूस करवाए बेसिकली।
अच्छा, बिजली कंपनियों का प्राइवेटाइजेशन होने के बाद क्या लगता है कि अब जो फ्यूचर की डिमांड है वो सोलर एनर्जी है?
सोलर एनर्जी बिल्कुल फ्यूचर है ये, आ, कहीं से भी मतलब अगर कहना कि सोलर एनर्जी के अलावा कुछ हो सकता है तो मुझे नहीं लगता है, क्योंकि अगले दस साल जो है सोलर इंडस्ट्री जो है वो सनराइज़ इंडस्ट्री है बिजली उत्पादन में। और जब आप सूर्य से, सौर ऊर्जा से आप तकरीबन फ्री कर सकते हैं अपने घर की बिजली को, या फिर बल्कि ज़्यादा बना सकते हैं उससे ज़्यादा, और या फिर अगर आप मेगावाट स्केल पे लगाते हैं ग्राउंड माउंटेड स्ट्रक्चर्स, तो उसके अंदर आप उल्टा सरकार को बेच भी सकते हैं बिजली और सरकार ख़रीदने के लिए तैयार है। तो मुझे नहीं लगता कि इसके अंदर कोई भी रुकावट कहीं से बाधाएँ हैं। मोदी जी और मोदी सरकार अच्छे से मतलब जो है उचित मापदंडों का ख्याल रखते हुए लोगों को अति लाभ पहुंचाने की पूर्ण कोशिश कर रही है और उसके अंदर काफ़ी हद तक सफल भी हो रही है। हम आ, उनके इस सोलर मिशन के अंदर उनका साथ देते हैं और हम जैसे और भी जो फील्ड के अंदर लोग हैं वो सब भी उनके उसी ड्रीम के लिए जी रहे हैं, उसी सपने के लिए जी रहे हैं मोदी जी के। यस।
चलते चलते आखिरी सवाल, घर घर तक लोगों तक बिजली पहुंचाने के लिए सोलर एनर्जी के द्वारा अभी क्या रुकावटें आ रही हैं?
देखिए, घर घर तक बिजली पहुंचाने के लिए हम लोगों ने तो सिस्टम क्रिएट किया है। आ, उसके अंदर दो बल्ब, एक पंखा, चार्जिंग स्टेशन और इस तरीके की चीज़ जो है वो लगती है। बट ये हमारा जो कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत ये प्लान हमने बनाया है। बट रुकावटें यही आ रही हैं कि देखिए जो गरीब आदमी है उसके लिए तो सिस्टम महंगा ही है और उस तक पहुंचाने के लिए जो है मैं मान इस जगह पे अपील करता हूँ जो भी कॉरपोरेट्स हैं, टाटाज, बिरलाज, अंबानीज और भी मतलब अडानीज और जो भी हैं मतलब मार्केट में कॉरपोरेट्स जो मतलब 500 C R, one thousand C R से ऊपर का गेम खेल रहे हैं, बिग प्लेयर्स हैं, तो उनसे ये अनुरोध करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझते हुए जिन गाँवों में बच्चे पढ़ नहीं पाते लाइट के कारण, जिनमें अंधेरा रहता है, पंखा नहीं चल पाता, बिजली नहीं है उन लोगों के पास में, उन तक जो है ये कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेते हुए या तो अडेप्शन करें विलेजेस का, या फिर आ, हमारे पास जो सिस्टम है उस तरीके के सिस्टम अगर किसी और के भी पास हैं तो उनको आ, जो है अधिक मात्रा में ख़रीद के ज़्यादा से ज़्यादा गाँवों तक और लोगों तक पहुंचाया जाए, तो ये एक जो उचित कदम कॉरपोरेट्स को लेना चाहिए मेरे हिसाब से उन लोगों के लिए जिनको ज़रूरत है। ये मेरा मानना है।
तो ये थे कृतिक गौड़ जिन्होंने साफ तौर पर बताया कि आने वाला फ्यूचर सोलर पॉवर का, सोलर एनर्जी का ही है। सरकार भी थोड़ा टैक्सेस कम करे तो ये सोलर एनर्जी है जो लोग घर घर तक पहुंच सकती है और लोगों का काफ़ी फ़ायदा भी कर सकती है। कैमरा नोवेश मंसूरी के साथ दीपक सिंह, भोपाल।